दोस्तों, मौसम काफ़ी ठंडा होना स्टार्ट हो गया है, चेंज हो रहा है मौसम, तो ऐसे में birds हमारे बीमार हो जाते हैं। हालांकि मैं बहुत ज़्यादा ख्याल रखता हूं अपने budgies parrot का, लेकिन मेरा एक क्रिमिनो का मेल है दोस्तों, देखा मैंने कि वो थोड़ा सुस्त सा बैठा था, मैंने उसको पकड़कर चेक किया तो मुझे पता लगा उसको मोशन लग गए हैं। तो उसका treatment मैंने स्टार्ट किया है, तो मैंने सोचा क्यों ना आपसे वीडियो शेयर की जाए। हालांकि मैं दुआ करता हूं किसी भी भाई के birds बीमार ना हो, लेकिन अगर किसी के साथ इस तरह से प्रॉब्लम आती है तो आप भी अपने birds का अच्छे से treatment करें और वो ठीक भी हो जाता है। तो आप आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगा, दिखाऊंगा वो क्रिमिनो का मेल, उसको किस तरह से मोशन लग रहे हैं और उसको क्या मेडिसिन देनी है, किस तरह से उसका treatment करना है। तो चैनल से नए जुड़े हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तो चलते हैं दोस्तों, दिखाते हैं वो क्रिमिनो का मेल। देखिए ये मेल है, मैं इसको कॉलोनी के अंदर से निकाल कर ले आया हूँ। धूप में रखूँगा मैं इसको, इस केज को, और इसके अलावा मैं इसका treatment करूँगा, मेडिसिन भी दूंगा। आप ये देख सकते हैं, इस तरह से आपको पहचान करनी है। देखिए इसको मोशन लगे हुए हैं, इसकी वेंट देखिए किस तरह से गीली हो रही है, इस पर पॉटी वगैरह लग रही है। तो इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपका Bird जो है सुस्त है, उसकी वेंट गीली हो रही है तो उसको मोशन लग रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा क्रिमिनो का मेल ये मुझे पसंद है, मेरा फेवरेट मेल है, बहुत खूबसूरत मेल है ये। तो इसको जो है मोशन वगैरह लग गए हैं। हालांकि मैं पानी साफ़ रखता हूँ, लेकिन इसके बावजूद भी पता नहीं कैसे इसको मोशन लग गए। तो अब इसका treatment करते हैं, आपको दिखाते हैं किस तरह से इसका treatment करना है। तो आप ये देखिए दोस्तों, ये मेडिसिन है बच्चों को दी जाने वाले मोशन के टाइम पर, बच्चों का नहीं है, ये सिरप आता है फ्लैजल, और आप इसका कीमत देख सकते हैं, तीस रुपये इसकी प्राइस है। एबॉट कंपनी का है ये, आप देख सकते हैं एबॉट कंपनी का ये फ्लैजल सिरप है, और मैंने एक्सपायरी डेट देख कर लिया है, दो हज़ार तेईस इसकी एक्सपायरी है। तो इससे अब मैं इसका treatment करूँगा अपने birds का। तो इस ये ज़्यादा बर्डों को नहीं देना, तो थोड़ी सी एक कटोरी में ही हम पानी बना लेंगे। और ये आई ड्रॉपर आप देख रख रहे हैं, इससे हमें ड्रॉप डालकर उसको तैयार करना होगा। लिक्विड को पूरी तरह से हिला लिया है मैंने, क्योंकि नीचे बैठ जाता है वो। तो अब इसको आई ड्रॉपर से हम निकालेंगे, क्योंकि हम ढक्कन से नहीं दे सकते हैं, ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं देना है, तो हमें छः सात ड्रॉप डालनी है इसमें। फ्लैजल एक सिरप आता है एबॉट कंपनी का, किसी भी मेडिकल स्टोर से आपको मिल जाएगा। जब मोशन लगें तो आप इसका यूज़ कराएं अपने Bird को। तो मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है, और मैं अपने इस क्रिमिनो के मेल को अब इसको पानी में इसका पिलाऊंगा, सुबह शाम इसको मैं दूंगा और दो तीन दिन का इसका कोर्स कराऊंगा, और तब तक इसको एक अलग केज में रखूँगा और धूप में रखूँगा इस केज को, जो इसके अंदर ठंड वगैरह भी होगी तो वो भी निकल जाएगी।
और मोशन के लिए मैं ये फ्लैजल सिरप दे रहा हूँ। आप चाहें तो टेट्रासाइक्लिन का एक पाउडर आता है वो भी दे सकते हैं, और आप चाहें तो ये फ्लैजल भी दे सकते हैं। टेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक होता है, वो सभी चीज़ों में काम आता है, मोशन में भी और सर्दी में भी। हालांकि मुझे लग रहा है इसको सर्दी तो नहीं है, लेकिन मोशन है तो मैं इसको फ्लैजल दे रहा हूँ। ये फ्लैजल आप ये देख सकते हैं, देखिए इस तरह से मोशन लगते हैं, वेंट गीली हो जाती है और वेंट पे जो है पॉटी वगैरह लगने लगती है, Bird सुस्त हो जाता है, दाना वाना खाना कम कर देता है। तो इस तरह से आपका Bird अगर कोई सुस्त बैठा है उसे पकड़ कर चेक करें, पहले उसकी वेंट देखें, उसे मोशन तो नहीं लग रहे हैं। अगर मोशन नहीं है तो हो सकता है उसको सर्दी वगैरह हो गई हो, तो उसी हिसाब से उसका ट्रीटमेंट आप करें। तो मैं इसको अब तीन दिन तक इसका ट्रीटमेंट करूंगा, आपको वीडियो शेयर करूंगा कि इसकी हेल्थ किस तरह से ठीक हुई, क्या हुआ, तो वो भी आपसे शेयर करूंगा। वैसे मैंने इसको अच्छे से जो है पानी वगैरह पिला दिया है मेडिसिन का, तो आगे देखते हैं कि किस तरह से रिकवर होता है। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा, ऊपर वाले ने चाहा तो ये बहुत जल्दी ठीक भी होगा, तो उसकी भी वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। तो दोस्तों मौसम चेंज हो रहा है तो ऐसे में Bird का ख्याल रखना होता है। budgies parrot थोड़ा सा कमज़ोर होता है और birds के मुकाबले, तो ये जल्दी बीमार हो जाता है। मौसम वगैरह जब चेंज होता है तो हमें ख्याल रखना होता है। थोड़ी देर आप अपने केज के पास बैठकर देखा करें, सुबह शाम Bird पे गौर करा करें, क्योंकि Bird बीमार हो जाता है, अगर उसको टाइम पे ट्रीटमेंट ना मिले तो वो कभी-कभी मर भी जाता है, तो बहुत ज़्यादा दुख होता है। हम लोग Bird लवर हैं, अपने Bird से प्यार करते हैं, तो हम चाहते हैं कि हमारा Bird कभी बीमार ना हो और वो मरे भी नहीं बीमारी की वजह से या हमारी किसी गलती की वजह से, तो हमें ख्याल रखना होता है। तो आप Bird पे गौर करा करें, जो Bird बीमार होता है उसका ट्रीटमेंट करें, इलाज करें, देखें उसको क्या प्रॉब्लम है, तो आपके birds ठीक रहेंगे। मौसम चेंज होता है तो थोड़े Bird बीमार हो भी हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इजाज़त दीजिए, मुलाकात होती है अगली वीडियो में। Good bye.